प्यारे बच्चों, JCERT के डीजे स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के पाठ चौदह, भोजन कहाँ कहाँ से पर चर्चा करेंगे एवं कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों, विषय वस्तुओं को समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं एक स्लोगन से।
बच्चों का है अधिकार।
मिड डे मील पौष्टिक आहार।
हर बच्चों का है अधिकार।
मिड डे मील पौष्टिक आहार। पता है बच्चों, आज भी बहुत से बच्चों को घर में पौष्टिक भोजन नहीं मिलता है। पौष्टिक भोजन मतलब ऐसा भोजन जिसमें पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण मिलता हो। इनमें से तो कई बच्चे बिना खाए ही विद्यालय आ जाते हैं। खाली पेट होने के कारण पढ़ाई में वे ध्यान नहीं दे पाते हैं। कुछ साल पहले हमारे देश की सबसे बड़ी अदालत ने एक बड़ा फैसला सुनाया। प्रारंभिक शिक्षा के विद्यालयों यानी कक्षा एक से आठ के सभी बच्चों को पका हुआ गर्म खाना मिलना ही चाहिए और यह सभी बच्चों का अधिकार है। आपके विद्यालय में भी मध्याह्न भोजन पकता होगा। भोजन पकाने के लिए रसोईया दीदी आती होंगी और सफाई के साथ सभी बच्चों के लिए वे भोजन बनाती होंगी। पाठ में मध्याह्न भोजन खाना साथ साथ पर एक छोटी सी कविता दी हुई है। चलिए हम सब मिलकर उसका पाठ करें। आओ मिलकर साथ चले, विद्यालय में सभी पढ़ें, मिलकर खेले खाए साथ, लेकिन पहले धोले हाथ। विद्यालय की यह फुलवारी लगती है हम सबको प्यारी। साफ सफाई नित्य करेंगे, स्वास्थ्य स्वच्छ होकर हम पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप सभी मध्याह्न भोजन मिलकर खाते हैं और खाने से पहले आपको यह ध्यान रखना है कि आप अच्छी तरह से अपने हाथ को धो लें, तो स्वच्छता का भी ख्याल आपको रखना है। चलिए अब हम पाठ में आगे बढ़ें। समय डेढ़ बजे अपराह्न। टन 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 घंटी लगते ही संदीप खुशी से बोल उठा, जल्दी चलो जल्दी चलो, आज शुक्रवार है, खाने में अंडा करी मिलेगा। कुछ बच्चे थाली लेने दौड़े, कुछ हाथ धोने को। इतने में दीदी ने कहा कि सबसे पहले अपने हाथ धो लो, फिर थाली लेना। संदीप ज़्यादा देर तक खड़ा होने में असमर्थ है। सामुएल उसको थाली देकर कतार में सबसे आगे पहुंचाता है। आशा करती हूँ कि आपके विद्यालय में भी मध्याह्न भोजन का समय यही होगा और खाना खाने से पहले आप सभी हाथ धोकर एक साथ मिलकर खाते होंगे। चलिए अब हम एक क्रियाकलाप करते हैं। आपको पता करना है कि आपके विद्यालय में अलग-अलग दिन मध्याह्न भोजन में क्या-क्या खाना मिलता है। इस सूची को बनाना है।
देखिए, यह मध्याह्न भोजन मेन्यू मेरे विद्यालय का है। अल्प मध्यांतर शॉर्ट ब्रेक और मध्याह्न भोजन लॉन्ग ब्रेक का समय निर्धारित किया गया है। साथ ही सोमवार से शनिवार तक के मेन्यू बने हुए हैं। चलिए अब हम कुछ आवासीय विद्यालयों की चर्चा करते हैं। आवासीय विद्यालयों में बच्चे अपने घर से दूर, अपने माता-पिता से दूर हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करते हैं। केवल कुछ खास त्योहारों में ही वे घर वापस आते हैं। बच्चों, अब आपको पता करना है कि आपके घर या आसपास कोई बच्चा आवासीय विद्यालय में पढ़ता है तो वैसे बच्चों से मिलकर आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने हैं। आवासीय विद्यालय और आपका विद्यालय किन किन बातों में अलग है? तो इसका उत्तर क्या होगा? हम्म आवासीय विद्यालय में बच्चे वहीं रहकर पढ़ते हैं, सोते हैं, साथ मिलकर खाते हैं, खेलते हैं। त्योहारों तथा अन्य छुट्टियों पर ही बच्चे अपने घर वापस आते हैं। जबकि गैर आवासीय विद्यालय, जैसा कि आप आते हो, इसमें आप सभी बच्चे घर से विद्यालय आते हैं और पढ़ाई करने के बाद आप अपने अपने घर लौट जाते हैं। दूसरा प्रश्न है कि आवासीय विद्यालय में खाना कौन बनाता है? तो वहाँ रसोइया होते हैं खाना बनाने के लिए। अगला प्रश्न है कि वहाँ बर्तन कौन धोता है? बर्तन धोने के लिए भी अलग से कर्मचारी नियुक्त होते हैं। अगला प्रश्न है कि बच्चे कहाँ बैठकर खाना खाते हैं? तो आवासीय विद्यालय में बच्चे डाइनिंग हॉल में बैठकर खाना खाते हैं। खाना खाने के लिए एक अलग से कमरा होता है। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि आवासीय विद्यालय में जो बच्चे रहते हैं उन्हें घर की याद आती है? हम्म, आती तो ज़रूर होगी। उन्हें घर की कौन-कौन सी बातें याद आती है? उन्हें घर में जो समय बिताया होगा अपने मम्मी पापा के साथ, भाई बहनों के साथ, आस पड़ोस में बिताए हुए पल याद आते होंगे। खासकर घर में बना हुआ मम्मी के हाथ का खाना याद आता होगा। अच्छा, अब एक और प्रश्न है कि क्या आप भी आवासीय विद्यालय में पढ़ना चाहते हो? यदि हाँ तो क्यों? तो ये तो आपके अपने जवाब होंगे। यदि आप पढ़ना चाहते हो, आपको लगता होगा कि आवासीय विद्यालय में हम अनुशासन प्रिय बन पाएंगे और समय का प्रबंधन कर पाएंगे। हो सकता है कि आप आवासीय विद्यालय में ना पढ़ना चाहते हो क्योंकि आपको घर से दूर रहना पसंद ना हो।
चलिए अब हम पाठ में आगे बढ़ते हैं और गुरुद्वारे में एक साथ मिलकर खाना पकाने और खाने यानी लंगर के बारे में जानते हैं।
आज छुट्टी का दिन है। हरप्रीत ने अपने क्लास के साथियों को गुरुद्वारा ले जाने की योजना बनाई है। हरप्रीत रेशमी के घर जाता है। बाकी के साथी वहीं उसका इंतज़ार कर रहे हैं। हरप्रीत के साथ सभी खुशी खुशी गुरुद्वारा पहुँचते हैं। गुरुद्वारे में सभी अपने अपने सिर ढक कर अंदर जाते हैं। वे गुरुद्वारे के अलग अलग जगह को देखते हुए रसोई घर में पहुँच गए। वहाँ बड़े बड़े बर्तनों में कहीं दाल, कहीं सब्ज़ी, कहीं पूड़ियाँ बन रही थी। वहाँ सभी लोग मिलजुल कर खाना पका रहे थे। बड़ी सी कड़ाही में मंजीत सिंह घी में आटा भून रहे थे। सबिता बोली, अरे, यह तो हलवा बन रहा है। मंजीत सिंह ने बताया हाँ मैं प्रसाद बना रहा हूँ, इसे हम कड़ाह प्रसाद कहते हैं। गुरुद्वारे में सभी सामानों की व्यवस्था सभी मिलजुल कर करते हैं, साथ ही एक दूसरे के काम में भी मदद करते हैं। थोड़ी देर में बच्चे वहाँ पहुँच गए। तभी हरप्रीत की माँ सभी बच्चों को हाथ धोकर रोटियों में घी लगाने के लिए कहती है। देखते ही देखते लंगर का खाना तैयार हो गया। अरदास का समय हो चुका था। सबों को प्रार्थना के बाद कड़ाह प्रसाद दिया गया। अब बरामदे में दरियाँ बिछने लगी। बच्चों को भूख भी लग रही थी। सभी लोग लाइन में बैठ गए। कुछ लोगों ने सभी को खाना परोसा एवं पानी दिया। बाद में वे लोग भी मिलजुल कर खाना खाएँ और खाना खाने के बाद सभी ने अपना अपना पत्तल ड्रम में रख दिया। बच्चों, अब आपको पता करना है कि गुरुद्वारे में एक साथ मिलकर खाना पकाने और खाने को क्या कहते हैं। क्या आपने लंगर में खाना खाया है और किन किन अवसरों पर बहुत से लोग मिलकर खाना खाते हैं? ऐसा खाना कौन बनाते हैं और इसे कौन परोसते हैं? और अंतिम प्रश्न है कि क्या आपके घरों में अलग अलग त्योहारों या कार्यक्रमों में अलग अलग तरह के भोजन बनते हैं? तो इन प्रश्नों को आप अपने बड़ों से पूछकर भी कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में हमने सीखा विभिन्न अवसरों में हम सभी साथ मिलकर खाना खाते हैं। हमने जाना कि मिड डे मील सभी बच्चों का अधिकार है। कक्षा एक से आठ तक के सभी बच्चों के लिए विद्यालय में ही मध्याह्न भोजन की व्यवस्था होती है और सभी बच्चे मिलजुल कर एक साथ भोजन खाते हैं। और हमने यह जाना कि लंगर में सभी एक साथ मिलकर खाना पकाते हैं और खाते हैं। तो अगली वीडियो में हम और बातें करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।